काणि मिसमिरा रहिम आसलम यूटीब फैमिली वैलकम टूत मासरा किचन नहीं हूं चिकन ख्राइ करहाई बिलकुल रेस्टरेट स्टाल मैं तो चलेंबी चिकन ख्राइ करहाई किस तरीकसे बनानी में आपको को बताती हो यहां पर मैंने碑 किलो चिकन के से लिये में अर्डी कीलो चिकन के बिड्रील out मैंने अको बहा है शुरूच्छिजज़ छुटे workout कटिंग करके अच्छे से मेश करके इस की प्यूरी ले ली ये इसंमें जाएंगे यहां पे देखे मैंने ए च्छोटी चुटी हरी मिर्चे मेरे पास तक्रीमन नौ है और एक अड़ी हरी मिर्चे 9 से दस हरी मिर्चे मेन राकीमि और इसमें मैंने चॉक्षिया वहा इसके साथ ही जाएगा यहां पे मैंने बारिक काट लिया है अधरक, फुल 1 टेबल पुन गार्लिक जिंजर पेस्ट, मसाले में जाएगा, यहां पे एक लिए टीटी इसपून गुटरा हुआवा सोंफ, 1 टी इसपून गुटरा हुआ सफैब जीरा तो यह पर दो बढ़ा हाफ टी इस्पून कुटी हुई काली मिर्चे हजब ज़रुवत नमक और इसमें मैं बनाने में यूज करूगी यहां पे मैं यह एक साशा लिया वह है शान का रहाई शान का रहाई चिकन का रहाई मसाला इसको मैं पूरा एक पाउच जो है पूरा एक तो चलेपर चलें किस तरीके सी चिकन फ्राइ कड़ा रड़ी करनी है यहां पर मैंने बन काफ गरम कर दिया है आप इसमें जो मैंने काच कर लिए इसको एट और फोड़ी सी प्यास को मैं फ्राइब करोंगी इतनी नहीं के प्यास गोल्डलन हो प्यास को पस लाइट सावे ब्राउन नहीं होने देना है बिलकुल हर्की गुलाबी हो चुकी है अब इस स्टेज मैं अग्रग लैसन का पेस्ट और इसे दाल के मैं चंड सेकेंड इसको प्राइ करूंगी और फीज को मैंने मिलियम रखावा इसको अभी ने गार्लिक जेंजर का तेस्ट दाल के चंड प् अब अपना पानी और सक्राइब अभी धुली होסयां तरहसेक को स्कोरणाल नहीं पर शवे अब इसको रखाब अब नहीं होनके हम चड़ को अब इसको धुकुल है कंड बेश ब्रए्चिकन रखा दया बानी सुट्सब कोड़ घ्टचे – एयरा 59K 225 झीसको तो इसको अनु अब भी चिकन देखें दिल्टॉब अलग हो चुका है और चिकन दिल्टॉब प्राइब हो चुकी है वाइड हो चुकी है और इसेस्टेज में इसमें जाएगी कुटी मुली लाल मेट वह सारी काली मिंच पीटा सपैच जीरा एक फुटा हुआ संफ, तब पुटी लाल मेच और यहां पर पर शान करही का पूरा पौच रखा पौच पूरा एक पकेज जो है और पौच में इसमे अड़ बाले करह लोगी हीट को में इसको फ्राइक धिर ने की अपार पौच अब एलुगी हीट को में इसको वटार ड़ी अच्छी के साथ मैं इसे मीडियम फ्लैम में पकाऊंगी ताकि चिकन भी गल जाए और मसाली की तमाम महग देनी करूँ इस स्टेश में मैं थोड़ा सा नमक आड़ करूँ ही नमक आपको बहुत मुनासबत से डालना है क्योंकि शान का जो मैंने पॉच टाला है उसमें भी नम अब ही मैं इसको और भूनूंगी ताकि इससे तेल गाज़ा और मसाला अच्छी तरीके से चिकन में लग जाए और यह बिल्कुल घुनाजर के बाद तरफ से कढ़ाई बिल्कुल अच्छी से खुनाई जा चुकी है तेल उपर आ चुका है मसाला यहां पे लिगना शुरू अच्छी के लिए रख लिया है जब में डिशाट करूंगी तो पर से डाल कि आपको दिखाऊंगी और इसमें हाफ लामन आट करूंगी यह जो मैंने लामन रखा था इसमें लामन जूसाइट करूंगी इसमें अब मैंसे मीडियम फिले में इतना कुक करूंगी कि जबादा अच्छी के सारे मसाले जहें वो चिकन में लग जहें और तेल अलग होजा और हमारे पास फ्राइट कढ़ाई आजाए ठीक है दान चिकन फ्राइट कढ़ाई रड़ी है यह देके शोर्बा कहीं पर नहीं है हर तरह बस वैली वैल है और भुना हुआ हुआ है अब मैं साथ क याद रुकिएगा इजादत दीजिएगा अला हाफिज